नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे और अपनी तैयारी को बड़े बेहतरीन ढंग से कर रहे होंगे। आज हम आपके सामने लेकर आए हैं जो हमारी सीरीज चल रही है यूपीपीएससी के पीवाईक्यू की, यानी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की। और ये जो वीडियो है ये हो जाता है हमारा चार नंबर का वीडियो, यानी चार नंबर का इस सेट हो जाता है। इससे पहले हमने इसके तीन सेट करा दिए हैं, वो अगर आपने नहीं देखे हैं तो आप हमारे चैनल पर विजिट करेंगे, वहाँ आपको सारे वीडियो मिल जाएंगे जो आपके लिए हेल्पफुल होने वाले हैं। और वहाँ पर जो है यूपीपीएससी या फिर आर ओ आर ओ के लिए Practice Set भी हमारे चैनल पर कराए जा रहे हैं। तो चलिए देर नहीं करेंगे, शुरू करेंगे आज का हमारा इंपॉर्टेंट वीडियो। ये हो जाता है यूपीपीएससी के पीवाईक्यू से संबंधित और सेट नंबर ये चार हो जाएगा। और वीडियो शुरू करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को अपने दोस्तों में भी शेयर कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करेंगे आज का हमारा पहला क्वेश्चन क्या हो जाएगा यहाँ से। तो ये हो जाता है आज का हमारा पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। कलिंग युद्ध का जो विवरण है वो हमें तेरहवें शिलालेख द्वारा ज्ञात होता है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वनडे एग्जाम में भी काफ़ी ट्रेंड करता है और पूछा जाता है कलिंग युद्ध का जो विवरण है वो हमें किस शिलालेख से मिलता है। तो ये मिल जाएगा तेरहवें शिलालेख से। एक ही कब्र से तीन मानव कंकाल कहाँ से निकाले गए हैं? तो ये मिले हैं दमदमा से। दमदमा कहाँ हो जाएगा? तो उत्तर प्रदेश के प्रतापगढ़ में स्थित हो जाता है आपका दमदमा। कई बार ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। विक्रमशिला बिहार के संस्थापक धर्मपाल हो जाते हैं, ये भी पूछा जाता है आपसे। धर्मपाल हो जाते हैं जो विक्रमशिला बिहार के संस्थापक। The roots of ancient India के लेखक ये हो जाते हैं डब्ल्यू एफ फेयर सर्विस। विंध्य क्षेत्र के लेखनिया शिलाश्रय से सर्वाधिक मानव कंकाल के साक्ष्य मिले हैं। ये कहाँ स्थित हो जाएगा आपका जो विंध्य क्षेत्र है? तो ये हो जाता है लेखनिया शिलाश्रय से। पुथिविया प्रथम वीर उपाधि समुद्रगुप्त की थी, इंपॉर्टेंट हो जाता है। पुथिविया प्रथम वीर उपाधि समुद्रगुप्त की हो जाती है। कृष्णदेव ने नगलापुर नागलापुर नगर की स्थापना की थी। किसने की थी? तो ये की थी कृष्णदेव राय ने। जहांगीर ने मुख्यतः चित्रकला को संरक्षण दिया था, बिल्कुल ये भी करेक्ट हो जाएगा। गुलाम का गुलाम इल्तुतमिश को कहा जाता है, तो ये भी कहीं ना कहीं आपका करेक्ट हो जाता है। गुलामों का गुलाम जो कहा जाता है वो इल्तुतमिश को कहा जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, मुगल बादशाह अकबर ने लाल कलावंत से हिंदू संगीत की शिक्षा ली थी। किससे ली थी? तो ये ली थी आपकी लाल कलावंत से। मुगल काल में लखनऊ मदरसा से मुस्लिम न्याय शास्त्र की पढ़ाई में विशिष्टता हासिल की थी। मुगल काल में की थी मुस्लिम न्याय शास्त्र की पढ़ाई में विशिष्टता हासिल। पंद्रह सौ छब्बीस में बाबर ने सुल्तान इब्राहिम लोदी को पानीपत की लड़ाई में पराजित किया था। पंद्रह सौ छब्बीस में हो जाता है जो बाबर ने किया था इब्राहिम लोदी को पराजित। गौरव भक्ति गौरव का अंतिम सूर्य पृथ्वीराज के लिए प्रयुक्त हुआ था। ये हुआ था अंतिम सूर्य।
सर थॉमस मुनरो ने 1820 से 1827 तक मद्रास के गवर्नर जनरल ये रहे थे। खिलाफत आंदोलन के प्रमुख नेता मौलाना मोहम्मद अली और शौकत अली हो जाते हैं। ये दोनों हो जाते हैं आपके खिलाफत आंदोलन के प्रमुख नेता। देवबंद आंदोलन ये यूपी में उस समय संयुक्त प्रांत में था, तो 1866 में प्रारंभ हो जाता है देवबंद आंदोलन। ठीक है, ये कहाँ हो जाता है? उत्तर प्रदेश में, और उत्तर प्रदेश था पहले संयुक्त प्रांत। मोतीलाल नेहरू और सी आर दास द्वारा 1923 में गठित पार्टी का नाम स्वराज पार्टी हो जाता है। कब इसकी स्थापना होती है? तो 1923 में हो जाती है इसकी स्थापना। लॉर्ड डलहौजी की विलय नीति का जो प्रथम शिकार है वो सतारा हुआ था। कौन हो जाता है? सतारा हो जाता है लॉर्ड डलहौजी की विलय नीति का प्रथम शिकार। पश्चिम भारत के के डी कर्वे का नाम स्त्री शिक्षा के संदर्भ में आता है। ठीक है, किसका आता है? तो के डी कर्वे का आ जाएगा। अंग्रेजों के विरुद्ध खान अब्दुल गफ्फार खान ने लाल कुर्ती आंदोलन प्रारंभ किया था। तो लाल कुर्ती आंदोलन प्रारंभ किया गया था अंग्रेजों के विरुद्ध खान अब्दुल गफ्फार खान के द्वारा। जलियांवाला बाग नरसंहार के विरोध में रविंद्रनाथ टैगोर ने अपनी नाइटहुड का जो परित्याग है वो कर दिया था। लोकसभा द्वारा पारित धन विधेयक राज्यसभा द्वारा भी पारित मान लिया जाएगा यदि राज्यसभा उस पर चौदह दिन तक कोई कार्यवाही नहीं करती है। जाति तथा जनजाति को अनुसूचित जाति तथा अनुसूचित जनजाति में घोषित करने हेतु शक्ति संपन्न संवैधानिक पदाधिकारी भारत का राष्ट्रपति हो जाता है। कौन हो जाएगा? तो ये हो जाएगा भारत का राष्ट्रपति। संवैधानिक संशोधन की बात करेंगे, ये आपका सुमेलित करने के लिए दिया गया था क्वेश्चन। तो संवैधानिक जो संशोधन है ये संबंधित हो जाता है आपका 368 से। वित्त आयोग हो जाता है 280 से संबंधित। वित्तीय आपात की बात की गई तो 360 में हो जाता है आपका वित्तीय आपात। और अखिल भारतीय सेवाएं हो जाती हैं ये 312 में। ठीक है, ये हो जाता है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। सरकारिया आयोग केंद्र तथा राज्यों के मध्य संबंधों की समीक्षा हेतु स्थापित की गई है। राज्यों के मध्य संबंधों की समीक्षा हेतु स्थापित की गई है सरकारिया आयोग केंद्र। राज्य वित्त आयोग एक संवैधानिक संस्था है। जो राज्य वित्त आयोग है ये संवैधानिक संस्था हो जाती है। राज्य वित्त आयोग एक संवैधानिक संस्था है। ठीक है, आपसे पूछा जाएगा राज्य वित्त आयोग एक कैसी संस्था है, तो ये हो जाती है एक संवैधानिक संस्था।
इसके बाद अगला क्वेश्चन हो जाएगा संविधान, भारतीय संविधान के अनुच्छेद दो सौ तिरपन के अंतर्गत अंतर्राष्ट्रीय समझौते को प्रभावी बनाने हेतु संसद राज्य सूची के विषय पर कानून बना सकती है। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाएगा और इसी तरह के क्वेश्चन आपको पहले जो है सभी परीक्षाओं में पूछे गए हैं। यूपीपीएससी, यूपीपीएससी के जितने भी एग्जाम होते हैं सभी में एग्जाम आप सभी में यही क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 324 में निर्वाचन आयोग के लिए प्रावधान है। भारत के सर्वोच्च न्यायालय ने संविधान के आधारभूत ढांचे के सिद्धांत को केशवानंद भारती वाद 1973 में स्पष्ट किया है। कब किया है केशवानंद भारती वाद को? तो ये किया गया है 1973 ईस्वी में। इंपॉर्टेंट हो जाता है ये भी आपका। अनुच्छेद दो सौ उनचास के खंड एक के अंतर्गत पारित प्रस्ताव एक वर्ष से अधिक समय के लिए प्रवृत्त नहीं रहेगा। ठीक है। भारतीय संविधान के भाग नौ में पंचायती राज व्यवस्था संबंधी प्रावधान किए गए हैं। ये क्वेश्चन कई बार आपसे पूछा जाता है। भाग नौ में पंचायती राज व्यवस्था संबंधी प्रावधान दिए गए हैं। पंचायती राज व्यवस्था लोकतंत्र की शक्तियों के विकेंद्रीकरण के लिए अपनाई गई थी। ठीक है, जो पंचायती राज व्यवस्था है वो लोकतंत्र की शक्तियों के विकेंद्रीकरण के लिए अपनाई गई थी। भारत में पंचायती राज व्यवस्था का जो शिल्पी बी आर मेहता को कहा जाता है, पंचायती राज व्यवस्था का शिल्पी। संविधान के अनुच्छेद 32 को डॉक्टर अंबेडकर ने इसकी आत्मा कहा था, क्योंकि अनुच्छेद 32 मौलिक अधिकारों के अतिक्रमण के विरुद्ध प्रभावी उपचार का प्रावधान करता है। राज्य का विधानमंडल पंचायतों की संरचना के बाबत उपबंध करने को अधिकृत हो जाएगा। जो राज्य का विधानमंडल है पंचायतों की संरचना के बाबत एक उपबंध करने को तैयार हो जाता है। भारत में एक नया राज्य सृजित करने वाले विधेयक को संसद में साधारण बहुमत द्वारा पारित होना अनिवार्य हो जाता है। भारत में नागरिकों और मौलिक अधिकारों में संशोधन संसद कर सकती है। कौन कर देगी आपका भारतीय नागरिकों के मौलिक अधिकारों में संसद संशोधन? तो ये करेगी संसद। भारतीय संविधान का अनुच्छेद इक्यावन भारत की विदेश नीति से संबंधित है। ये हो जाएगा भारतीय संविधान का अनुच्छेद इक्यावन भारत की विदेश नीति से संबंधित हो जाएगा। भारत का नियंत्रण एवं महालेखा परीक्षक, ये अनुच्छेद हो जाता है इससे संबंधित 148। ये भी क्वेश्चन जो है आपको दिया गया था उस समय सुमेलित करने के लिए। और ये जो हमारे क्वेश्चन है ये हैं 2016 की परीक्षाओं में पूछे गए क्वेश्चन, सारे जो है 2016 की परीक्षाओं में पूछे गए क्वेश्चन हैं। और आपसे पूछा गया है जो भारत का नियंत्रक और महालेखा परीक्षक है 148 में हो जाता है अनुच्छेद में। वित्त आयोग ये अनुच्छेद 280 के अंतर्गत आ जाता है। प्रशासनिक जो अधिकरण है वो आ जाता है आपका 323 ए के अंतर्गत। और जो संघ लोक सेवा आयोग है यानी यूपीएससी वो हो जाता है आपका 315 में। भारतीय संविधान के अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस जेड जे के अनुसार सहकारी समिति के निदेशकों की संख्या अधिकतम 21 हो सकती है, अधिकतम 21 हो सकती है केवल। भारत का महान्यायवादी राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत अपना पद धारण कर सकता है। महान्यायवादी जो है राष्ट्रपति के प्रयास प्रसाद पर्यंत अपना पद धारण कर सकता है। बोरा इटली से संबंधित हो जाएगी, मिस्ट्रेल ये राइन नदी से संबंधित हो जाएगी और खमसिन जो है मिस्र से संबंधित हो जाती है। सर्वाधिक जैव विविधता उष्णकटिबंधीय वर्षावनों में पाई जाती है। कहाँ पाई जाएगी? तो उष्णकटिबंधीय जो वर्षावन होते हैं उसमें सर्वाधिक जैव विविधता पाई जाएगी। बिग बैंग सिद्धांत ब्रह्मांड के उद्भव की व्याख्या करता है। आपसे पूछा जाएगा जो ब्रह्मांड है उसके उद्भव की व्याख्या कौन करेगा, तो ये कर देता है बिग बैंग थ्योरी। पृथ्वी की परिक्रमा धुरी सदा दीर्घवृत्तीय धुरी से तेईस डिग्री पाँच प्रतिशत पर झुकी होती है। 2011 की जनगणना के अनुसार सिख समुदाय में सबसे कम लिंगानुपात पाया जाता है। किसमें पाएगा पाया जाएगा सबसे कम लिंगानुपात? तो ये पाया जाता है सिख समुदाय में। नेलांग घाटी उत्तर पर उत्तराखंड में स्थित है। जो नेलांग घाटी है वो उत्तराखंड में स्थित हो जाएगी। इसके बाद आ जाता है आपको सुमेलित करने के लिए दे दिया जाता है यहाँ से क्वेश्चन। नाथुला दर्रा ये आपका सिक्किम में हो जाता है। शिपकिला ये हिमाचल में हो जाता है। माना हो जाता है ये उत्तराखंड में, ठीक है। इस तरह से आप इनको याद रख सकते हैं। ये दर्रे दिए गए हैं आपके, नाथुला सिक्किम का, शिपकिला हिमाचल का और माना जो है उत्तराखंड का हो जाएगा। गोंडवाना चट्टान प्रणाली भारत में नवीनतम है। भारत में नवीनतम हो जाती है गोंडवाना चट्टान प्रणाली। जोजिला दर्रे में होकर ले जाने का रास्ता है, ठीक है। आपसे ये पूछा गया है कई बार कि जोजिला के लेह जाने का जो रास्ता है वो कौन सा है, तो वो हो जाता है जोजिला दर्रा। मकुम ये कोयला से संबंधित हो जाएगा। डल्ली राजहारा लोहे से संबंधित, कोरापुट हो जाता है बागसाइट से और चित्रकूट दुर्ग जो है मैग्नीज से संबंधित हो जाएगा। प्रायद्वीपीय भारत की सबसे ऊंची चोटी ये हो जाती है अनाईमुड़ी। उत्तर प्रदेश में नलकूप द्वारा सिंचित क्षेत्र सबसे अधिक है, तो सबसे अधिक कहाँ हो जाएगा? तो ये हो जाता है उत्तर प्रदेश में।
मैं कर।
और चलिए देख लेते हैं अगला क्वेश्चन हमारा। तो ये हो जाएगा भारत में कर्नाटक देश का सत्तर प्रतिशत से अधिक कॉफ़ी अकेले पैदा करता है। ये करता है भारत में जो कर्नाटक है, देश का सत्तर प्रतिशत जो कॉफ़ी है वो अकेले पैदा करता है कर्नाटक। भारतीय पर्यटन के स्वर्ण त्रिभुज में आगरा, दिल्ली और जयपुर सम्मिलित हो जाते हैं। त्रिभुज ये हो जाता है भारतीय पर्यटन का स्वर्ण त्रिभुज। भारत के पश्चिम भारत के पश्चिम तटीय मैदान के उत्तरी भाग को कोंकण नाम से जाना जाता है। किसको जाना जाता है कोंकण नाम से? तो ये जाना जाता है भारत के पश्चिम तटीय मैदान के उत्तरी भाग को। दक्षिण पश्चिमी मानसून काल में चेन्नई एवं तमिलनाडु क्षेत्र में सबसे कम वर्षा होती है। किससे होती है? तो ये दक्षिण पश्चिमी जो मानसून है वो चेन्नई और तमिलनाडु में सबसे कम वर्षा करता है। सरदार सरोवर बांध, ये भी जो है क्वेश्चन आपको सुमेलित करने के लिए दिया गया है। तो सरदार सरोवर बांध हो जाता है आपका नर्मदा नदी पर, इंपॉर्टेंट हो जाता है, हर बार परीक्षाओं में पूछा जाता है। तिलैया बांध हो जाता है बराकर नदी पर, गांधी सागर बांध हो जाएगा चंबल नदी पर, और नागार्जुन सागर बांध हो जाता है ये कृष्णा नदी पर। ठीक है, इस तरह से आप इसको मैच कर सकते हैं। 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला राज्य बिहार है। 2011 की जनगणना के अनुसार सबसे ज़्यादा जनसंख्या घनत्व वाला जो राज्य है वो हो जाता है बिहार। भारत विश्व का सर्वाधिक युवा वाला देश है, ठीक है, और 2020 में भारतीयों की औसत आयु उनतीस वर्ष होगी। ये भी क्वेश्चन आपसे दिया गया है सुमेलित करने के लिए। सुमेलित आपको करना है कौन सा किससे संबंधित हो जाएगा। तो रोटरडम जो है ये नीदरलैंड से हो जाएगा। इगाका हो जाता है रूस से संबंधित, मोंटेवीडियो हो जाता है उरुग्वे से संबंधित, और जकार्ता हो जाता है ये इंडोनेशिया से संबंधित। और ये क्या हो जाएंगे? तो ये प्रमुख बंदरगाह हो जाते हैं जो इनसे जो है सम्मिलित हो जाएंगे। केन्या चाय का सबसे बड़ा निर्यातक देश बन गया है, ठीक है, सबसे बड़ा निर्यातक हो जाता है केन्या चाय का। यहाँ भी जो है आपको दिया गया है सुमेलित करने के लिए, एक तरफ आपकी जनजाति दी गई है और एक तरफ आपके क्षेत्र दिए जाएंगे। कौन सी जनजाति किससे संबंधित है ये आपको बताना है। तो यहाँ हो जाता है सबसे पहले किर्गिज की बात की गई है, ये हो जाती है मध्य एशिया में। बुशमैन जो है कालाहारी में पाई जाती है। एनु जनजाति जापान में हो जाएगी और बद्दू जो है ये अरब में मिल जाएगी आपको देखने को जनजाति। इस तरह से आपका जो है ये सब करेक्ट हो जाएगा।
Swachh Bharat mission, heritage city development and augmentation योजना, स्मार्ट सिटी योजना आदि शहरी अधोसंरचना के विकास के लिए घोषित की गई योजनाएं हैं। चौदहवें वित्त आयोग के जो अध्यक्ष हैं वो हो जाते हैं why we Reddy. राष्ट्रीय भूमि अभिलेख आधुनिकीकरण कार्यक्रम 2008 में प्रारंभ किया गया था। ये हमारा जो वीडियो है ये हो जाता है हमारा चार, ये जो हमारा Practice Set है ये हो जाता है चार नंबर का Practice Set. इससे पहले हमने तीन सेट इसकी करा दिए हैं और ये सारे जो हैं आपको मिल जाते हैं P Y Q, previous year question आपको ये मिल जाते हैं सभी जो अब तक पूछे गए हैं यूपीपीएससी के द्वारा। और इसमें आपसे जो है दो सौ इक्यानवे से लेकर दो हज़ार चौबीस तक के सभी क्वेश्चन आपको मिल जाते हैं। राष्ट्रभूमि अभिलेख आधुनिकीकरण कार्यक्रम 2008 में प्रारंभ किया गया था। 2009-10 में प्रारंभ की गई exclusive education for the disabled and secondary stage योजना राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान के अंतर्गत प्रदान की जाती है। घाटे की वित्त व्यवस्था से अर्थव्यवस्था में मुद्रा की आपूर्ति बढ़ोतरी होती है, ठीक है, इंपॉर्टेंट हो जाएगा ये भी। छः से चौदह वर्ष की आयु समूह सर्व शिक्षा अभियान में भर्ती होने के लिए पात्र है। सर्व शिक्षा अभियान में भर्ती होने के लिए पात्र है छः से चौदह वर्ष की आयु। स्वावलंबन योजना 2002 में जो है ये आई थी। ई ब्रिज सरकारी सेवाओं की पहुंच हेतु एकल द्वार यानी प्लेटफॉर्म से संबंधित हो जाती है। भारतीय आयकर अधिनियम की धारा अठासी में उपलब्ध आयकर छूट को समाप्त करने की सिफारिश केलकर समिति के द्वारा दी गई है। प्रधानमंत्री आवास योजना की जो समय अवधि है वो 2015 से 2022 तक है, ठीक है, लेकिन इसको जो है बाद में बढ़ा दिया गया था। तो ये क्वेश्चन जो है 2016 में पूछा गया था आपसे। राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा मिशन का उद्देश्य क्या हो जाएगा? तो ये हो जाता है उच्च उत्पादक किस्मों के बीजों का वितरण, सुधारीकृत उत्पादन तकनीक हो जाती है उसका निर्देशन और फसलों की नई विकसित किस्मों का प्रचार प्रसार करना, ये हो जाती है राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा मिशन का उद्देश्य। भारत की जलवायु परिवर्तन पर प्रथम राष्ट्रीय कार्य योजना 2008 में प्रकाशित की गई थी। ये की गई थी भारत की जलवायु परिवर्तन पर प्रथम राष्ट्रीय कार्य योजना, तो ये हो जाती है 2008 में प्रकाशित हुई थी। पायरोमीटर विकिरण तापमापी को कहा जाता है, विकिरण तापमापी को पायरोमीटर कहा जाएगा। डायनामो एक युक्ति है जो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करती है।
वायु की गति एनोमोमीटर द्वारा मापी जाती है। मानव की सामान्य स्वस्थ आंख के लिए स्पष्ट दृष्टि की जो न्यूनतम दूरी है वो हो जाती है 25 सेंटीमीटर। ठीक है, ये 25 सेंटीमीटर ही मानी जाती है। प्रकाश वोल्टीय सेल सौर ऊर्जा से होते हैं। ठीक है, ये किससे हो जाएगा? जो प्रकाशीय प्रकाश वोल्टीय सेल सौर सेल में ये हो जाएंगे। वायु शक्ति में ऊर्जा का जो गतिज ऊर्जा विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित होता है, ये कौन सी हो जाएगी? तो वायु शक्ति में ऊर्जा का गतिज ऊर्जा विद्युत ऊर्जा में परिवर्तन होता है। आइंस्टीन को नोबेल पुरस्कार प्रकाश विद्युत प्रभाव के लिए दिया गया था। किसको दिया गया था? आइंस्टीन को दिया गया था। बायोगैस संयंत्र से निष्कासित मीथेन गैस ईंधन के रूप में उपयोग की जाती है। तो ये हो जाती है मीथेन गैस ईंधन के रूप में प्रयोग की बायो संयंत्र से निष्कासित। Carbon dioxide, methane, nitrous oxide आदि ग्रीन हाउस गैसें मानी जाती हैं। विटिकल्चर अंगूर की खेती, ठीक है, ये भी जो है क्वेश्चन आपको दिया गया है सुमेलित करने के लिए, और यहाँ बताया गया है आपसे कौन सा किससे संबंधित हो जाएगा। तो विटिकल्चर हो जाता है अंगूर की खेती से, वेजिकल्चर ये वृक्षों की कृषि से संबंधित हो जाएगा, पीसीकल्चर ये मत्स्य मछली पालन से हो जाएगा, और ओलेरीकल्चर हो जाता है आपका सब्जी की खेती से। उर्वरक के अधिक प्रयोग से मृदा, जल तथा वायु प्रदूषण होता है, ये आप सभी जानते हैं। धान का खेत कृत्रिम पारिस्थितिकी तंत्र है। कार्बन मोनोऑक्साइड वायु प्रदूषक ऑक्सीजन की अपेक्षा अधिक शीघ्रता से रक्त के हीमोग्लोबिन में घुल जाते हैं। कौन घुलते हैं? तो ये घुल जाते हैं आपके हीमोग्लोबिन में। ठीक है, हीमोग्लोबिन रक्त में ऑक्सीजन का संचार करता है और यह लोह युक्त यौगिक हो जाएंगे। यह रक्त को लाल रंग प्रदान करता है। खाद्य श्रृंखला में मानव प्राथमिक एवं द्वितीयक उपभोक्ता होता है। खाद्य श्रृंखला में हो जाएगा मानव प्राथमिक और द्वितीयक उपभोक्ता। जैव विविधता के ह्रास का मुख्य कारण प्राकृतिक आवास का विनाश है। जो आप जंगल को काट रहे हैं तो ये जो है प्राकृतिक विनाश हो जाता है आवासीय, प्राकृतिक आवासीय का जो है विनाश हम कर रहे हैं। विटामिन ई का जो महत्वपूर्ण स्रोत है वो हो जाता है गेहूं अंकुर का तेल।
मानव सदृश लघुत्तम कपि गिब्बन हो जाएगा। मलेरिया रोग की प्रभावी औषधि कुनैन का निष्कर्षण सिनकोना की छाल से प्राप्त किया जाता है। जीन के भीतर अनुक्रम आधार उत्परिवर्तन परिवर्तन कहलाता रहेगा। वन्यजीव संरक्षण अधिनियम ये हुआ था 1972 में, वन्यजीव को संरक्षण प्रदान करता है। पौधे नाइट्रोजन को नाइट्रेट के रूप में ग्रहण करते हैं। यहाँ भी जो है सुमेलित करने के लिए दे दिया गया है आपका। थायमिन ये बेरी बेरी से संबंधित हो जाएगा, एस्कॉर्बिक ये स्कर्वी से संबंधित हो जाएगा, विटामिन ए रतौंधी से हो जाएगा और विटामिन के हो जाता है रक्त का थक्का जमने से। ल्यूकेमिया का एक प्रकार का कैंसर है जिसमें श्वेत रक्त कोशिकाओं की कोशिकाओं की संख्या में असाधारण बढ़ोतरी होती है। बुलीमिया से ग्रस्त व्यक्ति यह नहीं समझ पाता है कि वह उसके भोजन का करना रोक देना चाहिए। ठीक है, बुलीमिया से ग्रसित हो जाता है व्यक्ति और ये समझ नहीं पाता कि कब उसे भोजन करना और कब रोक देना चाहिए। ब्रह्मांड ग्रुप यूनिवर्सल डोनर होता है, O blood group universal donor हो जाएगा। ओजोन, क्लोरीन, कार्बन डाइऑक्साइड, क्लोरामीन आदि जल को जीवाणु मुक्त करने में प्रयुक्त होते हैं। मिर्च की तीक्ष्णता कैप्साइसिन की उपस्थिति के कारण होती है। दूध में सभी अनिवार्य अमीनो एसिड अम्ल उपस्थित रहते हैं। एथेनॉल के व्यावसायिक उत्पादन में सैकरोमाइसीज सेरेवेसी खमीर प्रयोग में लाया जाता है। सोडियम 324 का उपयोग रक्त कैंसर के उपचार में किया जाता है। ये किया जाता है सोडियम 24 का प्रयोग। भारत ने बराक आठ मिसाइल जो नेक्स्ट जनरेशन की है, इजराइल के सहयोग से विकसित इसको किया गया है। भारत ने बराक आठ मिसाइल इजराइल को सहयोग से अधिक विकसित किया है। ये हो जाती है बराक एट मिसाइल नेक्स्ट जनरेशन की, तो इजराइल के सहयोग से इसको विकसित किया गया है। भारी जल न्यूक्लियर रिएक्टरों में विमंदक और प्रतिशतक प्रशीतक दोनों ही तरह प्रयुक्त होने वाला पदार्थ हो जाएगा। ठीक है, ये हो जाता है भारी जल। पुस्तक Kargil turning the tide Mahendra Puri ने लिखी है। किसके द्वारा लिखी गई? तो महेंद्र पुरी के द्वारा ये लिखी जाती है। राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान करनाल में स्थित है। आंतरिक सुरक्षा आंतरिक सुरक्षा अकादमी माउंट आबू में स्थित हो।